कृषि रोड मैप के अंतर्गत कृषि यांत्रिकरण योजना, कृषि में यंत्रों को प्रोत्साहित करने की योजना में 119 करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई। इसके बाद राज्य में अल्पवृष्टि, कम बारिश होने और सूखे जैसी स्थिति के लिए फसल की सिंचाई हेतु डीजल अनुदान बांटने के लिए पहले से उपलब्ध, पहले से स्वीकृत 50 करोड़ रुपए के अतिरिक्त 100 करोड़ रुपए और बिहार राज्य आकस्मिकता निधि से स्वीकृत किए गए। कंटीजेंसी फंड से 50 करोड़ पहले से था, आज बिहार कंटीजेंसी फंड से 100 करोड़ रुपया और स्वीकृत किया गया, जिसका वितरण बहुत जल्दी शुरू हो जाएगा।
टोटल डेढ़ सौ करोड़ रुपए हो गया ना सर?
जी, टोटल डेढ़ सौ करोड़ हो गया, बिल्कुल ठीक समझे आप।
टोटल डेढ़ सौ करोड़ हो गया ना?
परिवहन विभाग के प्रस्ताव पर पुराने वाहन को अगर कोई रद्दीकरण करता है तो पंद्रह बरस से ज़्यादा पुराना वाहन अगर किसी के पास है, उसको वो रद्दीकरण करता है तो पुराने वाहन पर अगर कोई लंबित देनदारी है, मोटर वाहन कर की, हरित कर की या किसी तरह के फीस की, तो उसमें एक मुश्त छूट प्रदान की गई ताकि पुराने वाहन को सब लोग रद्दीकृत करें और नया वाहन आने से पर्यावरण की स्थिति में सुधार हो, प्रदूषण कम हो।
छूट सर क्या होगा मतलब छूट क्या होगा?
जी, छूट निकालिए, ये बता दें आप कागज़ निशित वर्मा जी, इक्कीसवां, क्योंकि ये हम सब के इंटरेस्ट की बात है। मेरे पास भी एक पुराना वाहन है, मैं भी ज़रा देख लूँ ठीक से। मोटर वाहन कर, हरित कर, सड़क सुरक्षा उपकर और अर्थदंड पर सरकारी वाहन पर पूर्ण शत प्रतिशत छूट, गैर परिवहन वाहन पर कर में नब्बे परसेंट, अर्थदंड में सौ परसेंट छूट और परिवहन वाहन पर कर में नब्बे परसेंट, अर्थदंड में सौ परसेंट छूट। इसके अलावा फोटो देना पड़ेगा। भाई आप फोटो दे सकते हैं? फोटो दे दीजिएगा। एक और आइटम है, आपको मिल जाएगा। यह आसान समाधान बताने के लिए धन्यवाद। आपको भी आसानी, हमको भी। आगे चलते हैं। ग्रामीण विकास विभाग के प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री ग्रामीण आवास योजना के अंतर्गत जल जीवन हरियाली अभियान के तहत सार्वजनिक जल संचयन संरचनाओं यानी तालाब, पोखर, पाइन से अतिक्रमण हटाने के बाद उसके किनारे बसे आवास विहीन एक हज़ार सात सौ पैंतीस विस्थापित परिवारों को, जिन्हें पूर्व में आवास योजना का लाभ दिया गया था, उसी स्थान पर जहां से विस्थापित करना पड़ रहा है, उनको दोबारा अन्यत्र आवास योजना का लाभ देने की स्वीकृति दी गई। नगर विकास विभाग के प्रस्ताव पर पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर और बिहार शरीफ स्मार्ट सिटी परियोजना में जो स्वीकृत योजनाएं थीं, उसमें जो आवंटन हुआ है राशि का मदवार, उसमें संशोधन करने के लिए और जो परिसंपत्तियां बनी हैं स्मार्ट सिटी में, उसके रख रखाव के लिए एक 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 सोसाइटी हर शहर में बनाने का निर्णय लिया गया। रजिस्टर्ड सोसाइटी होगी जो परिसंपत्तियों का, स्मार्ट सिटी की परिसंपत्तियों का रख रखाव करेगी। एक अन्य निर्णय के तहत सात निश्चय दो के अंतर्गत मधेपुरा नगर परिषद क्षेत्र में जल निकासी के लिए बहत्तर करोड़ बत्तीस लाख रुपए की स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज सिस्टम योजना की स्वीकृति दी गई। पटना शहर के बेऊर क्षेत्र में वर्ल्ड बैंक की स्कीम से सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के काम को पूरा करने के लिए पूर्व में जो स्वीकृति दी गई थी उसको रिवाइज़ किया गया, पुनरीक्षित किया गया और एक अरब आठ लाख चौवालीस हज़ार रुपया यानी लगभग एक अरब ही कहिए, सौ करोड़ और आठ लाख रुपया के लगभग में उसको रिवाइज करके पूरा करने का निर्णय लिया गया। आरा, उसके बाद दूसरा आइटम, आरा नगर निगम क्षेत्र से बारिश के पानी की निकासी के लिए सतहत्तर करोड़ इक्यासी लाख रुपए की नई योजना की स्वीकृति दी गई, जिसको बुडको के द्वारा इम्प्लीमेंट किया जाएगा, एग्जीक्यूट किया जाएगा। आरा में स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज सतहत्तर करोड़ करोड़ इक्यासी लाख रुपए से बुडको के द्वारा। समस्तीपुर नगर निगम क्षेत्र से भी स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज जल निकासी के लिए अड़तालीस करोड़ पच्चीस लाख चौवन हज़ार, अड़तालीस करोड़ पच्चीस लाख चौवन हज़ार मात्र की परियोजना की स्वीकृति दी गई। चौथा आइटम, समस्तीपुर जिला में सराय रंजन अंचल में सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज के विस्तार के लिए पाँच एकड़ तीस डिसमिल ज़मीन अलॉट की गई। छठे मद में भारतमाला परियोजना में नेशनल हाईवे एक सौ निन्यानवे डी के आमस से रामनगर खंड के लिए, उसके निर्माण के लिए लगभग चौहत्तर डिसमिल गैर मजरूआ ज़मीन एन एच ए आई को निःशुल्क हस्तांतरण की स्वीकृति प्रदान की गई। छठा आइटम, नेशनल हाईवे एक सौ निन्यानवे डी आमस से रामनगर खंड के लिए पटना ज़िले के धनरुआ अंचल में कुल लगभग दस एकड़ चौहत्तर डिसमिल ज़मीन, दस एकड़ चौहत्तर डिसमिल एन एच ए आई को निःशुल्क ट्रांसफ़र करने की स्वीकृति दी गई। सातवीं मद में बिहार सूचना आयोग में विभिन्न कोटि के पाँच नए पद, स्टाफ के पाँच नए पद सृजित किए गए स्टाफ के। आठवें आइटम में समाज कल्याण विभाग के प्रस्ताव पर माननीय मुख्यमंत्री की समाधान यात्रा के दौरान समाधान यात्रा के दौरान जो निर्णय हुआ था, उसके अधीन आंगनवाड़ी केंद्र पर बच्चों को जो नाश्ता मिल रहा है, उसके अतिरिक्त सप्ताह में दो दिन बुधवार और शुक्रवार को मुर्गी का अंडा और जो अंडा नहीं खाते हैं उनको अंडा के बदले भुनी मूंगफली देने का निर्णय लिया गया आंगनवाड़ी केंद्र पर सप्ताह में दो दिन। पथ निर्माण विभाग के प्रस्ताव पर ताजपुर से बख्तियारपुर में जो चार लेन का गंगा नदी पर पुल बन रहा है, उसके निर्माण के लिए काम चल रहा है। ये पीपीपी मोड में, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड में चल रहा है। इसमें सरकार वायबिलिटी गैप फंडिंग करती है। अगर वायबिलिटी कम है तो सरकार कुछ पैसे देती है कि परियोजना वायबल हो जाए, तो उसको वीजीएफ कहते हैं, वायबिलिटी गैप फंड। उस फंड के अधीन एक सौ इकतीस करोड़ एक सौ इकतीस करोड़ सड़सठ लाख रुपया भारत सरकार द्वारा प्रदत्त किया जाना है। वो अभी आया नहीं है, तो उसकी प्रत्याशा में राज्य सरकार ने तुरंत उतनी राशि फिलहाल अपनी ओर से, यानी राज्य सरकार की ओर से रिलीज़ करने का फैसला लिया। दसवें आइटम में नरकटियागंज, गौनाहा मुंगराहा तथा भीतिहरवा आश्रम, ये पथ प्रमंडल बेतिया में है, बेतिया पथ प्रमंडल में, और सड़क का नाम है नरकटिया गौनाहा मुंगराहा तथा भीतिहरवा आश्रम एवं रमपुरवा अशोक स्तंभ लिख लिंक पथ के कुल पच्चीस दशमलव एक सात तीन किलोमीटर में चौड़ीकरण एवं मजबूतीकरण कार्य हेतु चौहत्तर करोड़ बयालीस लाख तैंतालीस हजार रुपये की पुनरीक्षित स्वीकृति दी गई। ग्यारहवें आइटम में पथ निर्माण विभाग का प्रस्ताव था कॉस्ट शेयरिंग के आधार पर पटना जिला में तरेगना यार्ड स्थित लेवल क्रॉसिंग के बदले रोड ओवर ब्रिज के आरओबी रोड ओवर ब्रिज के निर्माण में पहुंच पथ हेतु भू अर्जन सहित राज्य अंश की कुल राशि, राज्य सरकार का जो अंशदान होता है उसमें साठ करोड़ बारह लाख पैंसठ हजार मात्र के अनुमानित लागत पर प्रशासनिक स्वीकृति दी गई। एक अन्य निर्णय के तहत स्वास्थ्य विभाग के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल, सुपर स्पेशलिटी अस्पताल और सदर अस्पताल में मरीजों और उनके परिजनों के उपयोग हेतु शौचालय और स्नानागार की देखरेख और साफ सफाई के लिए सुलभ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को, सुलभ संस्था को कार्य आवंटित किया गया। अगली मद में बिहार नगरपालिका लिपिकीय संवर्ग नियमावली में संशोधन किया गया। नगरपालिका में लिपिकों की नियुक्ति के नियम में संशोधन किया गया।
मेजर है क्या क्या है?
अप्लाई करना चाहते हैं क्या?
नहीं।
मैं बता दूंगा। लाओ भाई जरा निकाल के दे दो। मेजर, मेजर तो नहीं होगा, लेकिन बताना आवश्यक है चूँकि आपने पूछा है,
नियुक्ति भी आप लोग का मेजर एजेंडा है।
बता देते हैं। दो संशोधन है। लिपिक के पद पर नियुक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा पहले 21 वर्ष थी, उसको घटा के 18 वर्ष किया गया है। दूसरा, अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति का प्रावधान नहीं था। मृत सेवक के स्थान पर परिवारजन को अनुकंपा के आधार पर नियुक्त करने का वो प्रावधान कर दिया गया कि अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति हो सकेगी। यही दो संशोधन किए गए हैं। पूछने के लिए धन्यवाद।
ऊर्जा विभाग ने प्रस्ताव दिया कि एक सौ बत्तीस बटे तैंतीस के वी ग्रिड सब स्टेशन के क्षमता विस्तार हेतु 20 अदद 50 M V A power transformer स्थापित करने हेतु कुल अट्ठानवे करोड़ चौंतीस लाख रुपए की नई योजना स्वीकृत की गई। ऊर्जा विभाग के एक अन्य प्रस्ताव में Bihar state power transmission company limited के अंतर्गत 220 केवी के चार अदद 100 एम वी ए ट्रांसफार्मर और एक अदद 160 एम वी ए ट्रांसफार्मर को 200 एम वी ए ट्रांसफार्मर क्षमता में विस्तार हेतु बेरासी करोड़ तिहत्तर लाख रुपए की नई योजना की स्वीकृति दी गई। कृषि विभाग के प्रस्ताव पर चालू वित्तीय वर्ष में sub mission on agricultural extension agricultural extension के लिए संविदा पर जो कर्मी रखे जाएंगे उनके मानदेय की राशि और जो संस्थान है जिसका नाम बामेती है, हवाई अड्डे पटना के पास, उसकी सुरक्षा आदि के लिए प्रसार कार्यक्रम चलाने के लिए कुल पैंतीस करोड़ तिरासी लाख चार हज़ार छः सौ रुपये मात्र की लागत पर योजना की स्वीकृति दी गई। सहकारिता विभाग के प्रस्ताव पर बिहार राज्य फसल सहायता योजना में सब्जी की फसल को भी फसल सहायता के लिए पात्र मानते हुए संशोधन करने का प्रस्ताव स्वीकृत किया गया। कृषि विभाग के प्रस्ताव पर एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग कॉलेज आरा में आधारभूत संरचना के निर्माण हेतु एक अरब चौवालीस करोड़ बहत्तर लाख रुपए की स्वीकृति दी गई। अध्यक्ष को मासिक दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये मूल वेतन, महंगाई भत्ता अतिरिक्त और सदस्य को दो लाख रुपए वेतन महंगाई भत्ता अतिरिक्त दिया जाता है। ये बिहार लोक सेवा आयोग में है और दूसरे आयोगों में बोर्ड में इससे भिन्न जो भी थे, अब सबको वही मिलेगा भविष्य में जो बिहार लोक सेवा आयोग में मिलता है।
उपाध्यक्ष
सर इस संस्कृत विद्यालय और मदरसा में कितने कर्मचारी होंगे सर लाभान्वित?
सर एक सूखा पर आज समीक्षा किया गया था तो
कितने को सर लाभान्वित लाभ मिलेगा उसमें कुछ है?
ये अभी सामने अभिलेख पर नहीं है, आप शिक्षा विभाग से जानकारी ले सकते हैं, जहां आपको काफ़ी समाचार मिल रहे हैं।
और सर सर ये तीस नंबर में सर मैं आप बोले बावन सौ बारह करोड़ और फिर नीचे है पंद्रह सौ करोड़।
कौन से आइटम में लाओ भाई वापस, सवाल कठिन है।
तीस में सर
कितना नंबर बोल रहे हैं? कितना नंबर बोल हाँ?
नंबर तीस में ग्रामीण पथ परियोजना वाला में।
आप सब पहले ही बांट दिए हैं क्या?
हाँ सर पहले।
तो हम बेकार सारा इतना बोल रहे थे, सब तो मालूम है, क्वेश्चन आउट था। कौन नंबर की बात कर रहे हो?
तीस नंबर सर ये बावन सौ बारह करोड़ के अलावा पंद्रह सौ करोड़ है नीचे में।
ठहर जाइए। देखिए क्या है कि बावन सौ बारह करोड़ रुपया कुल जो है राशि है जो खर्चा होगी, और अभी एडवांस प्रोक्योरमेंट के लिए फ़िलहाल पहले पंद्रह सौ करोड़ दिया जाएगा, ये एडवांस प्रोक्योरमेंट के लिए है, और आगे जैसे काम चलेगा तो आगे खर्चा होगा।
मैंने आज की स्वीकृति पंद्रह सौ करोड़ देने की।
नहीं, दोनों स्वीकृति है। बावन सौ बारह करोड़ की कुल स्वीकृति है, लेकिन बावन सौ बारह करोड़ एक के बार में उठा के नहीं दे देंगे, पहले पंद्रह सौ करोड़ देंगे कि इतना का एडवांस प्रोक्योरमेंट करके दिखाइए, और जब आप दिखा दीजिएगा उतना करके, तब देख के संतुष्ट हो लेंगे, तब बाकी पैसा कार्य की प्रगति के अनुसार मिलेगा। इंजीनियर लोग ऐसे ही काम करते हैं,
मैं रोड का लेंथ तो सेम ही रहेगा ना?
बदलने का तो कोई प्रस्ताव नहीं
सर ये जो सेवेंटीन सेवेंटीन नंबर है इसमें सर ये क्या मतलब इन लोगों को सब्सिडी देने की बात है कि क्या?
और बदलता भी नहीं है रोड का लेंथ। हाँ
सेवेंटीन
सर सूखा वाले पर
सब्जी सब्सिडी।
देखिए ये जो है ना, लाओ तो भाई संदेश निकालो। ये जहाँ पर फसल की क्षति होती है ना, उसमें एक निर्धारित दर से सहायता राशि दी जाती है ताकि किसानों को जो फसल की क्षति हो वो पूरी हो जाए, और उसका रेट भी तय है कि जो उपज पाई गई अगर वो निर्धारित स्तर से कम है उपज, तो बीस प्रतिशत की कमी अगर उपज में है तो साढ़े सात हज़ार रुपया प्रति हेक्टर, और बीस प्रतिशत से ज़्यादा की कमी अगर क्षति हो गई तो दस हज़ार रुपये प्रति हेक्टर की दर से अधिकतम दो हेक्टेयर तक के लिए सहायता राशि दी जाती है। बीस परसेंट तक की क्षति के लिए साढ़े सात हज़ार रुपये पर हेक्टेयर, और उससे ज़्यादा की क्षति के लिए दस हज़ार रुपये हेक्टेयर, अधिकतम दो हेक्टेयर के लिए।
तो ये अभी तक सब्जी इंक्लूडेड नहीं था सर।
लो भाई, नहीं था, अब इंक्लूड कर दिया गया।
सर सूखा पर कोई समीक्षा बैठक है?
सूखा पर समीक्षा मंत्रिपरिषद की बैठक में नहीं हुई है, जिसकी ब्रीफिंग अभी हो रही है।
उसकी भी जानकारी तो आप ही को देनी होगी।
आ जाइएगा दोबारा किसी जब वक्त।
सर ये सर ये नाइन नंबर जो है पॉइंट इसमें जो जो एजेंडे में है इसमें ये क्या revival of terminated concession agreement what is that sir was it terminated earlier?
Short term में बता दे सूखा वाला थोड़ा सा।
शॉर्ट टर्म में ये कह रहे हैं कि पहले एजेंसी का काम जो है संतोषजनक नहीं था तो टर्मिनेशन हुआ था। फिर मामला पटना हाईकोर्ट में गया। पटना हाईकोर्ट ने महाधिवक्ता को और सरकार को कहा कि पुल बनाना आवश्यक है, समाधान खोजिए। तो फिर मीटिंग की गई जिसमें एजेंसी भी आई, डिपार्टमेंट भी आया, भारत सरकार भी आई, बैंक जो उन्होंने लोन दिया था वो भी आए, और सब लोग मिल के ये तय किए कि पहले जो हुआ सो हुआ, इसको दोबारा प्रोजेक्ट को रिवाइव किया जाए, कॉन्ट्रैक्ट को रिवाइव किया जाए और इसको पूरा किया जाए। तो कोर्ट के आदेश से सभी पक्षों के बीच जो बैठक हुई तो उसमें जो फैसला हुआ उसके अनुसार अब ये प्रोजेक्ट रिवाइव किया गया, पुनर्जीवित, और इस पर काम शुरू है और प्रयास है कि ये काम पूरा हो जाए, पुल पूरा हो जाए। राज्य के अराजकीय प्रस्वीकृत अनुदानित, सब याद है, संस्कृत विद्यालय एवं मदरसा के कर्मियों हेतु विभागीय संकल्प द्वारा जो पूर्व में पांचवें वेतन आयोग का लाभ दिया गया था 1999 के प्रभाव से, उसको बदल के 1 मार्च उन्नीस सौ नवासी के प्रभाव से देने का फैसला किया गया और छठे पे रिवीजन का लाभ जो 31 अगस्त 2013 के प्रभाव से मिला था उसको 1/4/2007 के प्रभाव से देने का निर्णय लिया गया।
यानी कि आप एरियर देंगे।
एरियर देंगे, सही कहा। और अंतिम निर्णय जो हुआ कि राज्य सरकार में जो अलग-अलग आयोग, बोर्ड के अध्यक्ष होते हैं, सदस्य होते हैं, उनका वेतन मानदेय अलग-अलग था। तो एक निर्णय हुआ कि सभी बोर्ड और आयोग के अध्यक्ष को बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के बराबर वेतन मिलेगा और जो आयोगों के बोर्ड के सदस्य होंगे उनको बिहार लोक सेवा आयोग के सदस्य के बराबर वेतन मिलेगा। तो इतने निर्णय आज कैबिनेट की मीटिंग में लिए गए।
सर बता देंगे सर।
सरकार सभी संभव उपाय कर रही है ताकि सूखा से किसानों को राहत हो। सभी विभाग एकजुट होकर के सूखे की स्थिति से निपटने के लिए कंधा से कंधा मिला के सभी विभाग काम कर रहे हैं। धन्यवाद।